तो स्वागत है दोस्तों, और आज हम दिखाएंगे कि अगर आप एक फ़ोन लेना चाहते हो पच्चीस हज़ार के अंदर में या तीस हज़ार के अंदर में, तो क्या आप iqoo neo six को प्रीफेयर कर सकते हो या नहीं कर सकते हो। हम लोगों ने इस फ़ोन को ऑर्डर मार लिया है, तो आइए देखते हैं। तो देख सकते हो हम लोगों ने इसे अमेजोन से ऑर्डर मारा है। तो फाइनली गाइस हमने अपने अमेजोन के पैकिंग से इसे निकाल लिया है बाहर, और कुछ इस तरह से आया हुआ है हम लोगों का फ़ोन। डायरेक्टली कुछ पैकेट वैकेट नहीं दिया हुआ है। तो इसका करते हैं QUICK UNBOXING, ठीक है। तो दोस्तों ये एक साल लगभग होने वाला है इस फ़ोन को निकले हुए, लॉन्च हुए हुए। तो उसके बाद ये आप ले सकते हैं कि नहीं ले सकते इस फ़ोन को, ठीक है, क्योंकि इसमें स्नैपड्रैगन एट सेवेंटी आता है, तो इसकी प्रोसेसर जो थी उस टाइम में बहुत ही बेस्ट आती थी। तो देखते हैं इसमें क्या क्या अभी क्या अभी अपडेट आने के बाद क्या क्या आए हुए हैं और क्या अंतर है, ठीक है। तो हम इसको करते हैं सिंपली अनबॉक्स, यानी हम लोगों के पास कुछ था नहीं तो हम लोगों ने इसे पेन से ही अन अनबॉक्स कर दिया है, क्योंकि पेन में सुना है बहुत ही ताकत होती है, तो हम लोग यहाँ पर इसकी ताकत का इस्तेमाल करेंगे। ये हम लोगों ने रैपिंग इसका फाड़ लिया है, ठीक है, देख सकते हो। तो देखते हैं फ़ोन फाइनली गाइज, ये रहा हम लोगों का फ़ोन, ठीक है। तो इसके बाद हम लोग दिखाते हैं आप लोगों को सामने से। फाइनली गाइज देख सकते हो, इस डिब्बे को देखकर हम लोगों को याद आ रही है किसी डिब्बे की, यानी पोको के डिब्बे के बारे में, ठीक है। पर ये पोको से थोड़ा हटके iQOO है ये। तो हम लोगों ने फर्स्ट ऑफ ऑल अपना बॉक्स तो अनबॉक्स कर ही लिया था पेन से, देख सकते हो। और अपना फ़ोन जो है ऐसे कुछ मिलता है, हम लोग इसको निकालते हैं यहाँ से। जैसे ही हम लोगों ने निकाला तो पहले हम लोगों को मिलता है यहाँ पर फ़ोन, ठीक है। फ़ोन को रखते हैं साइड में। उसके बाद हम लोगों को यहाँ पर क्या क्या मिलता है ये देखते हैं। तो ये कुछ हम लोगों की ई एम आई नंबर मिल रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, ई एम आई नंबर। और यहाँ पर हम लोगों को कुछ दस्तावेज मिल रही है, कागजात जो ज़मीन की आपकी है, इसको आप पढ़ के आप अपने ज़मीन को अपने नाम कर सकते हो, ठीक है। और एक सिम इजेक्टर टूल देख सकते हो, स्माइली सा फेस, ओ भाई साहब एंगेजमेंट रिंग की याद आ गई, ठीक है। तो हम लोगों ने यहाँ पर इसे लगा लिया, फिर से इसको रखते हैं यहाँ पर एक साइड में। और अपना प्यारा दुलारा three point five M M jack का केबल भी दिया हुआ है इसमें, देख सकते हो आप लोग। तो ये तो एक चीज़ बहुत ही बढ़िया किया भाई कि इसमें three point five M M jack की कनेक्टिंग के लिए भी दिया हुआ है। और निकलता है यहाँ से अपना चार्जर, ठीक है। तो ये एटी what का चार्जर है। तो देखते हैं इसमें क्या है। उसके बाद यहाँ पर देखते हैं टाइप ए टू सी है या कौन सा है। तो ये नॉर्मली देख सकते हो यहाँ पर सिर्फ ऐसे ही चार्जर दिया हुआ है। उसके बाद सबसे प्यारा और दुलारा हम लोगों का केस, सॉफ्ट सा फीलिंग आता है भाई साहब। तो अब इन सभी को रखते हैं। तो फाइनली गाइस अपनी फ़ोन को हम लोगों ने हाथ में ले लिया और ये पॉलीथीन का ही शायद बना हुआ है, यानी प्लास्टिक का, और प्लास्टिक इस्तेमाल तो नहीं करना चाहिए था पर ठीक है, कंपनी वालों ने दिया है तो। भाई साहब प्लास्टिक बैग तो है पर फील तो भाई साहब दे रहा प्रीमियम वाला। और ये रहा अपना display, E four AMOLED display है इसका, ठीक है। डिस्प्ले जो है पावर कंज्यूमर तो होगा ही, कंफर्म है, पर इसमें जो केस है उसको लगाते हैं हम लोग। अब केस लगा कर देखते हैं एक बार इसी के साथ गिरा के, ठीक ही है। तो देख सकते हो इसको कुछ हुआ नहीं है, केस जो है बहुत ही अच्छा है। तो आते हैं इसके पोर्ट्स एंड बटन्स की ओर। तो देख सकते हो ये राइट साइड में हम लोगों को वॉल्यूम अपर और डाउन का बटन दिया हुआ है, और यहाँ पर है एक पावर बटन, और यहाँ पर स्पीकर ग्रिल्स टाइप सी, और यहाँ पर हम लोगों का सिम इजेक्टर और एक माइक होल भी है, देख सकते हो यहाँ पर प्राइमरी माइक होल है ये। और यहाँ पर हम लोग इसे खोल लेते हैं, ठीक है। खोल लेने के बाद देख सकते हो हम लोगों ने इसका सिम या चिप इजेक्टर देख सकते हो, दो सिम है, ठीक है। एक सिम या एक चिप या दो सिम एक साथ लगा सकते हो आप लोग, ठीक है। उसके बाद राइट साइड में कुछ दिखाई नहीं दे रहा हम लोगों को। ऊपर हम लोगों को I R blaster भी दिया हुआ है यहाँ पर, और एक है हम लोगों का सेकेंडरी माइक, ठीक है। तो फ़ोन बस यही है, और करते हैं इस फ़ोन को बूट। तो फाइनली गाइज अपना फ़ोन जो है बूट हो चुका है। तो इसकी पहले हम लोग स्क्रीन की जो टेस्टिंग है करते हैं, मतलब फिंगरप्रिंट की टेस्टिंग करते हैं। एमोलेड डिस्प्ले है, इसमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट भी मिलता है। तो लगभग टैप और स्वैप के साथ तो ये खुल तो जा रहा तुरंत, पर देख सकते हैं यहाँ पर स्क्रीन ऑन करने के बाद और भी तेज़ खुल रहा है, ठीक है। अब चेक करते हैं हम लोग फेस अनलॉक। देख सकते हो यहाँ पर जैसे ही मैंने दिखाया, ये फिर से एक बार लॉक, फिर से करते हैं अनलॉक, देख सकते हो तुरंत ही अनलॉक हो गया है। मतलब सब लगभग लगभग हर चीज़ इसका फास्ट ही है। तो आते हैं अपने फ़ोन के अंदर। तो फ़ोन में अब हम दिखाएंगे आप आज पबजी गेम प्ले भी करके दिखाएंगे आप लोगों को कितना जा रहा हो। तो फाइनली गाइज मैं इसकी सारी स्पेक्स यहाँ पर लिख दे रहा हूँ, आप देख सकते हो कितना क्या क्या है इसमें, ठीक है। तो हम इसमें antutu benchmark का स्कोर भी देखेंगे, अपडेट करने के बाद फिर एक बार antutu benchmark का स्कोर देखेंगे।
तो फाइनली गाइज अब हम इसमें बी जी एम आई का टेस्ट करेंगे, देखते हैं कि बी जी एम आई जो है कितने एफ पी एस में रन करता है इसके साथ। तो हम लोग सिंपली देख सकते हो यहाँ पर मैंने यहाँ पर ये B G M I install करके रखा है। हम लोग इसे ओपन कर लेते हैं। जैसे ही ओपन करते देखते हैं ये जो अपना कुछ बूस्ट वूस्ट करता है जो इसके कंपनी से थ्रू आता है I Q के।
ये तो बोलते हैं नाइन्टी एफ पी एस पर नाइन्टी एफ पी एस का सपोर्ट करता है या कि नहीं करता है, ठीक है। तो ये देखते हैं हम लोग। ये तो जो गेम है वो बहुत ही तेज़ी से लोड कर लिया है अपने फ़ोन ने। तो अब इसके बारे में तो यहाँ पर ये देख सकते हो हम लोगों ने स्मूथ के साथ एक्सट्रीम पर किया हुआ है, बैलेंस के साथ भी एक्सट्रीम काम कर रहा है, एच डी के साथ भी एक्सट्रीम जा रहा है, एच डी आर के साथ भी एक्सट्रीम जा रहा है, ठीक है। देख सकते हो हायर फ्रेम रेट्स भी बोल रहा है यहाँ पर। ये ऊपर अल्ट्रा एच डी जैसे ही हम लोग करते हैं यहाँ पर अल्ट्रा के साथ आ जाता है। और ये जो देख सकते हो पिक्चर क्वालिटी कुछ करके आ रहा है यहाँ पे, तो पता नहीं ये पिक्चर क्वालिटी क्या है, पर नाइन्टी एफ पी एस का सपोर्ट जो था उनके साथ ये बोला गया था। तो देखते हैं गेम प्ले को करके देख कितना हीट होता है फ़ोन या कितना लैग या स्टटर करता है। तो पहले एक गेम खेल के देखते हैं हम लोग। तो देख सकते हो ये जो ग्राफिक्स है, ये जायरोस्कोप भी हम लोगों ने ऑन करके रखा हुआ है और हमने कुछ मतलब सेटिंग्स करते करते टाइम लग गया, तो हम लोगों ने कोई भी किल अभी तक किया नहीं है, अपने पार्टनर से ही जो किल कर रहे हैं। देखते हैं इसमें ये गेम कैसा है। मैं उतना खेलने में तो अच्छा हूँ नहीं, पर फिर भी तो हम लोगों ने ये फाइनली अपने गेम को प्ले करके दिखा दिया। आप देख सकते हो ये एक्सट्रीम स्मूथ पे एक्सट्रीम के साथ चल रहा है ये। देखते हैं इसमें लैग या स्टेटर तो कुछ हो नहीं रहा फिलहाल के लिए हम लोग। और ये हमने फर्स्ट किल भी कर दिया है। और इसके साथ ये नाइन्टी एफ पी एस आता था, पर ये नाइन्टी एफ पी एस दिखा नहीं रहा। और पिंग तो लगभग ये फिफ्टी के मैन मैनेज ही करके रखता है ये उतने पे ही। तो देखते हैं इसके बाद ये फ़ोन जो है कितना हीट होता है एक टी डी एम या दो टी डी एम मैच खेलने के बाद, और कितना कैसे चलता है ये, परफॉर्मेंस ड्रॉप करता है कि नहीं करता है ये। तो फाइनली हम लोगों ने लगभग तीन गेम खेला इसमें, और ये जो परफॉर्मेंस है ये ड्रॉप नहीं कर रहा है फ़िलहाल तो। पर ये जो अपडेट है देख सकते हो ये कौन से हम लोगों का फ़ोन जो है कौन से ऑपरेट एंड्रॉयड से होगा, ये लगभग चल रहा है अभी एंड्रॉयड थर्टीन पे, ठीक है। हम लोगों ने इसे अपडेट कर चुका है, लेटेस्ट अपडेट के साथ भी है ये, देख सकते हो। यहाँ पर मैं थोड़ा ब्राइटनेस कम कर देता हूँ कि ये थोड़े अच्छे से दिखाई दे। तो ये देख सकते हो हम लोगों का फ़ोन जो है ये एंड्रॉयड वर्जन जो है हम लोगों का ये अभी एंड्रॉयड वर्जन थर्टीन पे, ठीक है, देख सकते हो आप लोग यहाँ पर। तो ये परफॉर्मेंस अभी भी ड्रॉप किया हुआ नहीं है फ़ोन ने। अभी मैंने जब इसके ओपन किया था तो उसके बाद भी टेस्ट किया, उसके बाद भी अभी टेस्ट कर रहा हूँ, तो ये परफॉर्मेंस ड्रॉप नहीं कर रहा है, ठीक है। तो अब हम देखते हैं इसमें antutu benchmark को रन करके देखते हैं इसमें ये कितना स्कोर करता है, ठीक है। तो हम लोगों ने इसे
वैसे प्रॉपरली रन कर रहा है, देख सकते हो आप लोग। और ये antutu benchmark जो है कितना स्कोर करता है iqoo neo six latest update के साथ, तो देखते हैं इसके पूरे कंप्लीट होने के बाद।
तो फाइनली देख सकते हो ये जो फ़ोन है वो लगभग forty eight percent Antutu benchmark को कंप्लीट कर चुका। तो फाइनली देख सकते हो हम लोगों का जो antutu benchmark आया है ये are eight lakhs ten thousand two sixty के करीब आया है। जी सी पी यू देख सकते हो आप लोग, जी पी यू भी देख सकते हो और मीम भी देख सकते हो और you x भी देख सकते हो, ठीक है। और ये लगभग सभी पूरे टेस्ट को ही कंप्लीट कर चुका है, देख सकते हो आपका ये। तो अभी आप बोल सकते हो कि इस प्राइस पॉइंट पे कोई भी फ़ोन जो है अभी इस फ़ोन को टक्कर देने वाला नहीं है। पर फिर भी अगर बाई चांस आपका ये जो फ़ोन आप अगर बैटरी के लिए लेते हो तो बैटरी जो है थोड़ी कम चलती है, बैटरी के लिए आप डिसअपॉइंट हो सकते हो। बाकी बात कोई भी किसी भी मामले में ये पीछे नहीं होने वाला है भाई, ठीक।
तो फाइनली गाइस हम लोगों का रिजल्ट ये आया है कि आप ये फ़ोन ले सकते हो अगर आप सिर्फ गेमिंग और कैमरे की तरफ ध्यान देते हो। तो अगर आप बैटरी लेते हो तो बैटरी जो है हम लोगों का, ये बैटरी लगभग आपको पाँच या छः घंटे चला कर देता है पूरे हार्ड, मतलब जैसे आप अगर हार्ड यूज़र हो और नॉर्मल यूज़र हो तो ये एक दिन लगभग लगभग दे देगा आप लोगों को। तो आप इस मोबाइल की तरफ जा सकते हो पच्चीस हज़ार के जितने भी, मतलब ये छः आठ एक सौ अट्ठाईस के जो अभी आ रहा बेस वेरिएंट के साथ अमेजोन पे अभी भी अवेलेबल है ये, तो आप ले सकते हो इसे। पर इससे अगर आपको अल्ट्रा वाइड कैमरा नहीं चाहिए होगा तो अगर आप इसके बड़े भाई नियो सेवन से मिलते हो तो वो कुछ अच्छा परफॉर्मेंस में भी सही सही है, पर बस वो डायमेंसिटी का मीडिया टेक है ना, तो वो थोड़ा परफॉर्मेंस को ड्रॉप कर देता है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें।